अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel Food Chemistry And More. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बनाएंगे रेशमी चिकन, जिसका टेस्ट किसी ढाबे या रेस्टोरेंट से कम नहीं होता। इसमें ऐसा कुछ ख़ास नहीं पड़ता, बहुत ही बहुत ही कम चीज़ों में बहुत ही टेस्टी ये डिश बनती है। आप इसको ज़रूर बनाएं। तो चलिए इसको बनाते हैं। एक पैन ले लें, उसमें 1 कप ऑयल डालें। मैं ये 2 के जी चिकन का बना रही हूँ, उसके अकॉर्डिंग ही मैंने लिया है। आप जितना बनाया उसके अकॉर्डिंग आप ऑयल लें। तो मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है। अब मैं इसके अंदर स्लाइस्ड onion डालूँगी। ये तकरीबन हाफ़ के जी है। अच्छे से मैंने इसको स्लाइस कर लिया था और मैंने धो के इसको एक किसी नेट में रख दिया था। फिर मैंने इसके अंदर coriander leaves डाला, मैंने चॉप्ड करके अच्छे से रखा था और उसमें 2-3 मैंने चिलीज़ डाल दिए हैं। 1 मुट्ठी बराबर आप coriander leaves लीजिएगा, इसमें ये डालना ज़रूरी है, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा ही सही, लेकिन आप इसमें डालिएगा। फिर मैंने थोड़ा सा इसको चलाने के बाद इसमें जो है almonds डाले थे, कम से कम 20 से 22 almonds मैंने लिए थे। अगर आपके पास almond नहीं है, cashew है, तो आप वो भी डाल सकते हैं। onion को मैंने लाइट पिंकिश होने तक उसको फ्राई कर लिया। उसके बाद मैंने एक प्लेट में निकाल के इसको ठंडा कर लिया। फिर मैंने एक ग्राइंडर लिया, उसके अंदर इसका अच्छा सा एक रेशमी टाइप का इसका पेस्ट बना लिया। ये देखिए, इसके अंदर मैंने किया, अच्छे से ये पेस्ट बन गया।
और ये कुछ मसाले हैं जिसमें मैंने 1 चम्मच garam masala लिया है, 1 चम्मच मैंने ज़ीरे का पाउडर लिया है भुना हुआ, और 1 चम्मच मैंने धनिया का पाउडर लिया है, और 1 चम्मच मैंने red chilli powder लिया है, 1 चम्मच मैंने kashmiri red chilli लिया था, और 1 बड़ा चम्मच Kasuri methi लिया है, और आधा चम्मच मैंने turmeric पाउडर लिया है हल्दी, और 2 टेबल स्पून मैंने जिंजर पेस्ट और 2 टेबल स्पून गार्लिक पेस्ट लिया है। एक मीडियम साइज़ के बाउल में मैंने dahi लिया था भर के, जो फ्रेश थी एकदम, और एक मीडियम साइज़ के बाउल में मैंने दूध की उतरी हुई मलाई लिया था, जिसके साथ मैंने दूध भी ले लिया, और जो प्याज फ्राई किया था उसका भी पेस्ट बना लिया था। ये 2 किलो चिकन है, तो मैंने इसके अंदर जो है चिकन में इसमें कट्स लगा लिए थे ताकि इसमें फ्लेवर अच्छे से अंदर तक जाए और ये गल जाए। आप भी इस तरह से कट ज़रूर लगा लें। फिर जो onion मैंने फ्राई किया था उसके बचे हुए जो ऑयल थे उसी के अंदर मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल लिया। उसको अच्छे से मैंने भूना 2 से 3 मिनट। जब वो भुन गया, ऑयल सरफेस पे आ गया, तो फिर मैंने उसके अंदर चिकन डाल दिए। चिकन डाल के मैंने उसको खूब अच्छे से भुना है जब तक उसके अंदर का पानी पूरा सूख नहीं गया और उसमें से रॉ वाली जो स्मेल होती है वो ख़त्म नहीं हो गई, एक अच्छी सी स्मेल आने लगी। फिर मैंने इसमें 1-2 तेज़पत्ते डाल दिए और फिर उसके बाद मैंने इसमें 2 टीस्पून नमक डाला, क्योंकि ये 2 किलो है उस हिसाब से मैंने डाला है, आप भी अपने अकॉर्डिंग ही डालें चिकन के। तो मैंने इसमें 2 टीस्पून जो है नमक डाल दिए। नमक डाल के भी अच्छे से मिला लिया। फिर मैंने इसके अंदर सभी पाउडर मसाले इसमें ऐड कर दिए, अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया उसके अंदर। मैंने उसको भून लिया। जब वो भून के ऑयल सरफेस पे आ गया इस तरह से, तब मैंने उसके अंदर जो मसाला प्याज का बना के रखा था, पेस्ट बना था, वो पेस्ट मैंने डाल। देखिए पेस्ट कितने अच्छे से बना, एकदम स्मूथ। फिर मैंने उसको उसमें ऐड किया। फिर जो dahi रखी थी अच्छे से उसको dahi भी ऐड कर दिया। dahi ऐड करने के बाद मिक्स किया और जो मेरी क्रीम रखी थी, क्रीम भी मैंने उसमें ऐड कर दिया था। इसमें मिल्क भी है तो मुझे पानी की इसमें नीड नहीं थी। अगर आप दूध नहीं डालते, सिर्फ fresh cream डालते हैं जो बाज़ारों में आती है।
तब आप इसमें पानी ज़रूर थोड़ा सा ऐड करें ताकि चिकन गले अच्छे से। फिर मैंने इसको ढक के 10 से 12 मिनट के लिए छोड़ दिया। 10 से 12 मिनट में ये गल जाएगा क्योंकि 50 परसेंट ये चिकन का पानी सुखाने में गल चुका है। दस से बारह मिनट बाद मेरा चिकन बन के तैयार हो चुका है, गल गया। इसकी ग्रेवी देखिए कितनी स्मूथ ग्रेवी आई है, बिल्कुल रेशमी एकदम। इसमें हम स्मोकी फ्लेवर लाएंगे। तो स्मोकी फ्लेवर के लिए आप अंगारा बना लें, कोयला लें, उसको आप अच्छे से जला लें। आपके पास कटोरा हो तो कटोरे में रखें, नहीं तो आप फॉयल पेपर ऐसे बना के <clears throat> उसमें आप ये रख सकते हैं। उसके बाद आप घी चाहे ऑयल कुछ भी इसमें डाल के इसका स्मोक फ्लेवर इसमें दें और इसको ढक के छोड़ दें। किसी भारी चीज़ से इसको ढकें ताकि इसके अंदर जो है धुआं अच्छे से रहे और इसमें फ्लेवर आए। तो ढकने के बाद आप दो से तीन मिनट बाद जब इसे खोलेंगे तो ये इस तरह से हो जाएगा। ये देखिए हमारा चिकन रेडी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी इसमें से स्मेल आ रही है। जो भी खाएगा इसकी बहुत तारीफ़ करेगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।